दो हज़ार तेईस। क्यों जलाते हैं yam ka Deepak, जाने शुभ मुहूर्त, नियम और सही मंत्र। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार yam ka Deepak dhanteras के दिन जलाना काफी शुभ माना जाता है। वहीं कुछ लोग dhanteras के दिन की जगह छोटी दीपावली को भी यम दीपक जलाते हैं। इस पर तेरो इस बार त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर आनी आज है। dhanteras के दिन जम ज्योति कैसे जलाएं? हिंदू पंचांग के अनुसार पाँच दिनों तक चलने वाला दिवाली का पर्व dhanteras के साथ आराम हो जाता है। dhanteras के दिन शाम को मां लक्ष्मी कुबेर भगवान की पूजा करने के साथ यमराज की पूजा करने का विधान है। इस दिन शाम के समय दक्षिण दिशा में एक चौमुखा दीपक जलाया जाता है, जिसे यम दीपक के नाम से जाना जाता है। इस बार दिवाली 12 नवंबर और dhanteras 10 नवंबर को मनाई जाने वाली है। इस बार त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर को है। इसी दिन yam ka Deepak जलाया जाएगा। ऐसे में आइए जानते हैं यम दीपक जलाने का तरीका, शुभ मुहूर्त और इसके पीछे का धार्मिक मान्यता। yam ka Deepak जलाना कब रहेगा शुभ? dhanteras पर खरीदारी, दीपदान और पूजा का शुभ मुहूर्त पाँच शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट से शाम सात बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस बार शुभ मुहूर्त के लिए कुल अवधि एक घंटा छप्पन मिनट का होगा। वहीं प्रदोष काल की शुरुआत सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट से आठ बजकर सात मिनट मिनट तक रहेगा। वहीं वृषभ काल की शुरुआत पाँच बजकर छियालीस मिनट से सात बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान yam ka Deepak जलाना शुभ होता है। yam ka Deepak जलाने के नियम। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार yam ka Deepak dhanteras के दिन जलाना काफी शुभ माना जाता है। वहीं कुछ लोग dhanteras के दिन की जगह छोटी दीपावली को भी यम दीपक जलाते हैं, क्योंकि दीपक यमदेव को समर्पित होता है और उनकी उनकी दिशा शास्त्रों में दक्षिण मानी गई है, तो इसे सिर्फ दक्षिण दिशा में ही जलाएं। yam ka Deepak को भी कभी भी घर के अंदर नहीं जलाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने पर जातक के जीवन में कई तरह की समस्या उत्पन्न होने लग जाती है। यदि आप यम दीपक जलाते हैं तो घर के बाहर ही बाहर ही जलाएं और इसे दक्षिण दिशा में रखना ना भूलें। यम दीपक जलाने के बाद परिवार के किसी भी सदस्य को उसके बाद घर से बाहर नहीं निकलने देना चाहिए। जब घर के सभी सदस्य घर आ जाएं तभी यम दीपक जलाएं। यम दीपक को सूर्यास्त के बाद संध्या काल में ही जलाएं। यम का दिया जलाने से अकाल मृत्यु से मिलती है मुक्ति। शास्त्रों के अनुसार dhanteras की देर रात को एक दिया और जलाना चाहिए, जिससे अकाल मृत्यु को भी टाला जा सकता है। घर के किसी भी बुजुर्ग द्वारा जिसे जलाकर घर के बाहर रखा जाता है, इसे यम का दिया कहा जाता है। इसमें चार बत्ती होनी चाहिए और सरसों के तेल से इसे जलाकर आप घर के बाहर रख सकते हैं। मान्यता है कि इससे अकाल मृत्यु भी टल जाती है। यम दीपक का पितरों से है संबंध। पौराणिक मान्यता के अनुसार हम जो भी पूजा से संबंधित कर्म कांड अपने पितरों के निमित्त करते हैं, उससे वह तृप्त होकर परिवार को आशीर्वाद देते हैं। यम दीपक जहां अकाल मृत्यु के संकट को रोकता है, वहीं इसके पीछे ये भी मान्यता है कि यदि धनतेरस की शाम सूर्यास्त के बाद यम दीपक जलाया जाए तो उसे पितरों के मार्ग को प्रकाश मिलता है। वो अपने स्वर्ग लोक की यात्रा इसी प्रकाश के माध्यम से करते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि यम दीपक दक्षिण दिशा की ओर जलाना चाहिए और शास्त्रों में वर्णित है कि दक्षिण दिशा में पितरों का निवास होता है। धनतेरस की रात ऐसा करने से पितृ प्रसन्न हो जाते हैं और जातक के जीवन में कई का सारे मंगलकारी रास्ता खुल खोल देते हैं। क्यों जलाते हैं yam ka Deepak? धार्मिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन यम का दीपक जलाने के पीछे एक पुरानी कथा है। इसके अनुसार किसी राज्य में एक हेम नामक राजा था। देव की कृपा से उसे पुत्र की प्राप्ति हुई। पंडितों को जब पुत्र की कुंडली दिखाई गई तो पता चला कि शादी के चार साल बाद राजकुमार की मृत्यु हो जाएगी। ऐसे में राजा ने उसे ऐसी जगह भेज दिया जहां पर किसी कन्या की परछाई तक उस पर ना पड़े। लेकिन वहीं उसने विधिवत तरीके से एक राजकुमारी से शादी कर ली। विधि के अनुसार शादी के चौथे दिन यमराज के दूत राजकुमार को लेने आ गए। यह देखकर राजकुमारी खूब रोई। यह सब बातें दूतों ने यमराज को बता दी और एक यमदूत ने कहा, हे यमराज, कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे व्यक्ति अकाल मृत्यु से मुक्त पा सके। तब यमराज ने कहा कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि की शाम के समय दक्षिण दिशा में मेरे नाम से जो दीपक जलाएगा उसे अकाल मृत्यु से मुक्ति मिल जाएगी। इसी कारण हर साल इस दिन यम का दीपक जलाने की प्रथा शुरू हो गई। इस मंत्र से निकालें अम दिया। मृत्युनाम दंडापसव्यायाम कालीन सयामया स त्रयोदश्याम दीपदानात् सूर्यजा प्रियताम मम। इस मंत्र से आप अम दिया को बाहर कर सकते करते हैं और कीजिएगा। तो आज आप आज आपको अम दिया बाहर निकालना है, तो ये आपकी विधि और आप अम दिया कैसे बाहर निकालें वो सब आप जिस वीडियो में जाने होंगे। धन्यवाद।